नमस्कार साथियो आज हम बात करेंगे दुबई से रिलेटेड वाई विए से रिलेटेड फ्लाइट के बारे में बात करेंगे क्योंकि इंडिया के इतने ज्यादा लोग मुझे लगता है जब से ये पेंडेमिक आया करोना का मार्च 2020 से लेके अब तक की बात करें तो जितनी भी देशों में लोग रहते हैं ठीक है बहुत सारे देशों में लोग रहते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा कहीं न कहीं देखिए दुबई में लोग रहते हैं इंडिया के जी हाँ आपको पता है लगबग 33 मिलियन से उपर तो सब कुछ है उनका जिंद्गी वहीं से शुरू ही तीर वहीं पर उनकी खतम हो जानी है आपने देखा होगा उनका इतने ज्यादा लोगों की प्रेशानी का सामना उनको करना पड़ रहा है फ्लाइट की वजह से आपको पता है पंद्रा अभी फ्लाइट है लोग आए थे उमीद नहीं थी कि फ्लाइट इस तरह से बंद हो जाएगी इतनी लंबी बंद चलेंगी जी हाँ फ्लाइट है अभी भी सरकार जितना नाटक कर रहे हैं उतना कोई भी देश अभी तक नाटक नहीं किया आलांकि पहले इसमें हमने उसकी मांदारी के कसीते भी पढ़े थे बह उनकी वज़े से करोना नहीं होगा यह 100% सही बात है फैक्ट है क्यूंकि वो करोना की रिपोर्ट लेके जाएंगे एरपॉर्ट पर एपिटेस्ट करवाएंगे दोनों दोज लेके जाएंगे तो फिर करोना कैसे होगा बावजूद भी फ्लाइटों का अभी ओपन होने की क प्लाइट चालू हो जे जिए बहुत सारे लोग मेंट कर रहे हैं कि हम भूके मर रहे हमारे वीजे खतम हो गए हम क्या करेंगे दुबई की फ्लाइट चालू करें लेकिन जहां तक मुझे उमीद है कि एरलाइन्स के हाथ में क्या फ्लाइट चालू करना अगर आपको है कि आप एक दिन मोईन्य चला दें कि जा से सिस्टमहाएं होता है वहीं से ईक ओप्रेट सीस्टमह चला सिस्टमह लाकों की संक्या में रिटवीट हो जबाएगा फर्क तो पड़एगा ना क्योंकि संक्टन में सकती होती है यह मैंब में उसके बाद दलती Κे हां रियल में लोग परेशान हो रहे हैं बता तूं लोग इतने कमेंट कर रहे हैं इतने लोगों की परेशानी हो रहे हैं लोगों के देखिए वीजा खतम हो गए जोब खतम हो गए जोब पैसा था वो खतम हो गए सेव मनी कर रखी थी वो खतम हो गए परिवार, बच्चे, पढ़ाई, शादी, करजा, व्यापार, दुबई में व्यापार थायार लोगों का, सब कुछ, देखे एक आदमी कुछ जैसे मैंने कि उसको पता है 30,000 रुपे आ रहे हैं, उसी के साब से वो सटल लेके चलता है कि इस पैसे से अपने ऐसे ऐसे करेंगे और वो बंदा छे मैंने से घर पे बेटा है, वीजा खतम हो रहा है, जोब खतम हो रहा है, उसके तो वो सबने जो परिवार, बच्चे, बढ़ाई, सब कुछ खतम हो जाएगा, पैसा सादी कहां से लाएगा पैसा, तो बंदे का कितना प्रेसा नहीं होता है, करजा हो जाता रही है, लोन, क्रेडिट कार्ड से समंदी, चेक से चेक लोगों को दे रखे है, दुबई में, वो चेक लोगों के बांस हो रहे हैं, रूम का रेंट भी वहां पे, वो इंडिया में बेटे, रूम का रेंट वहां रहा है, वर्कर की सेली, ये भुगमरी के हालात पैदा हो रहें दुबई से रेलेटेड जी हां क्योंकि जो लोग दुबई में बिजनस करते हैं वो चे इंडिया में बैठे रहों उनका खर्चा वहां पे आज उतना ही लग रहा है जितना वह रहते तो लगता रूम रेंट आपको पता है लगेगा अगर आपने क्रेडिट कार्ड ले स्थिय लोगों के बाउंस हो रहे हैं उधर बैंक वाले बोलते हैं जी हमें पैसवदों मेंथ करते हैं दमकी देते हैं कि हम केस करेंगे लोगों की किस्ते ट्यों रही है कारें ले रखी हैं मकान ले रखें और भी बहुत सारा बिजनस में लोगों की इस्तिति यह भाई वेकी रहने वाले लोगों की तो कहने का मतलब बड़ी प्रोब्लम है खास और से दुबई में रहने वाले इंडिया के लोग हैं उनकी बता दूँ क्योंकि कुएत में सहुदी में इतना लोगों का बिजनस नहीं है उमान कतर बैरिन में दुबई में सबसे ज्यादा है तो भाई सरकार को भी आपको लेकिन कोई नहीं है कोई सचा नहीं है एरलाइंस की तरफ से अपटेट आता है अगया उनको तो आगे से आदेश मिलेगा वे सरकार आदेश देगी ना तभी तो फ्लाइट चालो करेंगे हाँ वह एक अंदाजा बता सकते हैं 15 जुलाइट देते रहेते हैं तीन मेन जाती हैं अभी 21 जुलाइ तक की इंडियन एरलाइनस वह इंडियाट तक दे रही हैं वह 15 जुलाइ तक दे रही है यहनि टिक्टे बुक करवालों जी लाख रुपे की 70,000, 80,000 गी टिक्टे बुक मत करवाना वह सिद्धी बता दूं वरना कोई वरोसा नहीं यह लोगों का कि आप टिक्टों को करोड़ो अरबूर पे पूरे पांसा देश आएसियन कंट्री है अरबूर पे चले जाए टिक्टों में और पता चले फलाइटे आगे किसा गए करिए बाकी वेक्सिनेशन करके तयार रही है क्योंकि जाने वाले वही हैं जो रिदेंशल वरकर हैं यहार दोनों ने डोज लगा रखे वही लोग जाएंगे बाकी विजिट वीजा आलांगे एक्सपोर 2020 है वह स्टार्ट होगा नो डाउट आगा सितंबर साइद में है ना सि लेकिन विजिट जो रिदेंशल वरकर हैं उनकी लिए ज्यादा तर्खास दोर से बड़ी प्रॉब्लम आ रही है तो बस यह अपडेट देना था साथियो आगे जैसे कोई ने अपडेट आएगा हम आप लोगों जुरूर शेयर करेंगे वीडियो चाल लगे लाइक शेयर क यह मिलते हैं नेक्स वीडियो में चीजानकारी के साथ जेहिंग जेवा